हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस cricket में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, ये 32 सीरीज़ का वीडियो नंबर 16 है और इसमें हम बात करने वाले हैं कि किस प्लेयर को कौन आउट करता है, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपको जाननी कि अगर आप कोई बैट्समैन ले रहे हैं तो उसको आउट करने की प्रोबेबिलिटी किस बॉलर को सबसे ज़्यादा है, ताकि हम कभी भी जब भी अपनी जीएल की टीम बनाएं या एसएल की टीम बनाएं, हर एक पॉइंट पे ये चीज़ समझने की ज़रूरत होती है कि इस बल्लेबाज को कौन आउट कर सकता है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपका ये सारा डाउट क्लियर कर देने वाला हूँ कि किस किस प्लेयर को जो है कौन आउट करता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, और अभी तक आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाइए ज्वाइन हो जाइए। उसका लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आपको क्या करना है, मोर के बटन पे क्लिक करना है, वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक खुल के आएगा, आपको उस पर क्लिक करके सिंपली ज्वाइन हो जाना है। ठीक है, वहाँ पे मैं आपको जीएल की और एसएल की टीम के साथ साथ मैं आपको वो पॉसिबिलिटीज़ भी देता हूँ कि कौन आज कैप्टन बन सकता है, ताकि अगर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज कर रहे हैं या किसी प्लेयर्स को चेंज कर रहे हैं तो एटलीस्ट आपको क्लियर ऑफ थॉट्स हो कि इन प्लेयर्स को चेंज करना चाहिए according to the my analysis, मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग। ये सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम चैनल पे भेजता ही भेजता हूँ। इसके साथ साथ मैं पिच रिपोर्ट बहुत ही अच्छे से कवर करता हूँ, आप मेरे टेलीग्राम चैनल को जाके चेक कर सकते हैं। मैं लाइव आपको जो है उसका फुटेज दिखाता हूँ कि वहाँ की लाइव कंडीशन क्या है। ठीक है, जब भी आप जो है अपनी जीएल की टीम बना रहे हैं तो आपके पास वो सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए जिससे कि आप एक बेहतर और विनिंग टीम बना सकें। इस वीडियो में हम सारी चीज़ों को छोड़ के एक तरफ करके बात करेंगे कि किसको कौन आउट करता है, ताकि ये जो हम गलतियां करते हुए आए हैं उन गलतियों को दूर करने का एक अलग स्टेप है, एक एक एडवांस जो है स्टेप, हम फॉरवर्ड स्टेप ले रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं कि इस चीज़ को एटलीस्ट ये वीडियो देखने के बाद जो है हम गलती ना करें, क्योंकि हमें ये पता है कि कितने परसेंटेज ऑफ सिलेक्शन है हमारी विन करने का। एक कॉन्टेस्ट में जो जीएल का कॉन्टेस्ट होता है, आपको समझने की थोड़ी सी ज़रूरत है कि उस जीएल के कॉन्टेस्ट में एक करोड़ लोग अगर <clears throat> participate कर रहे हैं, ठीक है, वन सी आर लोग जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उसमें से एक की जीतने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, है ना, लगभग zero point zero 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 one percent के अराउंड। ठीक है, यानी आप मान के सक, चल सकते हैं ये नियर अबाउट किसके हो गया, ज़ीरो के। ठीक है, यानी आपको एक भी गलती नहीं करनी है। जिस दिन आप एक भी गलती नहीं करेंगे उस दिन आपका जीएल आपके हाथ में होगा। और दोस्तों, बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये चीज़ें आती हैं, ठीक है, कि अरे ये फालतू की चीज़ है, पैसा ये भी जाएगा, पैसा जाएगा। भाई नहीं, अगर आप एनालिसिस के साथ कर रहे हैं, टीम लगा रहे हैं, ठीक है, अगर आप जो है आ, मेरी वीडियो देख के टीम लगा रहे हैं, ठीक, तो एक ही चीज़ आपको रोक सकती है, वो है आपका लक। जिस दिन लक साथ साथ देगा आपका, उस दिन आप जीत जाने वाले हो। लेकिन ये गारंटी के साथ मैं लिख के देता हूँ कि जिस दिन आपने एनालिसिस नहीं किया, हंड्रेड परसेंट लकी भी होगे तो भी आप नहीं जीतोगे, क्योंकि आपको ये पता ही नहीं रहेगा कि किस कौन सी पिच है और किस टाइप की पिच पे किस टाइप के प्लेयर्स को खिलाना है, किस टाइप के बॉलर को लेना है, कौन से बॉलर ज़्यादा इफेक्टिव होंगे उस पिच पे, ये सारी चीज़ें आपको पता ही नहीं रहेंगी। कौन सा बॉलर किसको आउट कर रहा है ये भी नहीं पता रहेगा, तो आप जीतोगे क्या, ठीक है, आपका वो पैसा जाएगा ही जाएगा। और आप नहीं, मैं भी जब स्टार्टिंग में, मैं भी जब टीम लगाता था, मैं अपने दोस्तों के साथ टीम लगाता था, तो हम पूछते थे कि अरे यार आज किसको ले, अरे यार आज किसको ले, अच्छा चलो इसको ले लेते हैं, चलो इसको ले लेते हैं, चलो इसको ले लेते हैं। और इन द लास्ट क्या होता था कि या तो वो उनचास रुपये चले जाते थे, या फिर जो है वो उसमें वो वापस आते थे तो उनचास रुपये ही आते थे, और हम उतने में खुश थे, ठीक है, हम उतने में खुश थे कि अरे हम तो जीत लिए। लेकिन अब हमें पता चलता है जब हम इसमें थोड़ा मैं एक्सपीरियंस गेन किया, कैसे टीम बनाते हैं, किस फॉर्मेशन से टीम बनाते हैं, मैंने बहुत सारी गलतियां की हैं, इस वजह से मैं गलतियों को रेक्टिफाई कर सक कर पाता हूं कि आप भी अगर बिगनर हैं, इंटरमीडिएट हैं, मीडिएट हैं, तो आप भी सेम गलती करते होंगे, ठीक है। तो आइए बिना वक्त जाए किए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो और समझते हैं कि किसको कौन आउट करता है। तो अगर हम बात करें बैट्समैन की, ठीक है, तो बैट्समैन हमेशा जो है दो टाइप्स के होते हैं, है ना। एक जो है आपका राइट हैंडर बैट्समैन, ठीक है, राइट हैंड बैट्समैन, और एक होता है आपका लेफ्ट हैंड बैट्समैन, ठीक। तो पहले तो ये समझ लेते हैं कि राइट हैंड बैट्समैन के बारे में, ठीक है, कि राइट हैंड बैट्समैन को कौन आउट करता है, फिर हम समझेंगे कि लेफ्ट हैंड बैट्समैन को कौन आउट करता है। राइट हैंडर बैट्समैन को जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, अराउंड 80 परसेंट ऑफ टाइम, ठीक, लेग ब्रेक अगर कोई गेंदबाज होगा, है ना, लेग ब्रेक अगर स्पिनर है, ठीक, तो वो क्या करेगा, आउट कर देगा लगभग 80 टाइम्स अगर मिडिल ओवर में है। अगर मिडिल ओवर की बात करता हूँ तो, ठीक है, अगर मिडिल ओवर का कोई बल्लेबाज है तो वहाँ पे अगर लेग ब्रेक स्पिनर आएगा तो वो 80 परसेंट ऑफ टाइम लगभग आउट ही हो जाते हैं। स्टार्टिंग की अगर हम बात करें कि स्टार्टिंग ओवर में, तो वहाँ पे आपके फास्ट बॉलर जो है, फास्ट बॉलर ना, पेसर जो है वो विकेट लेते हैं, ठीक। और ये जो पेसर होते हैं वो जनरलाइज हम नहीं कह सकते, किसी की वीकनेस भी होती है कि वो लेफ्ट आर्म पेसर को नहीं खेल पाता है, left arm pacer fast bowler को नहीं खेल पाता है। किसी की वीकनेस होती है कि वो किसी पर्टिकुलर बॉलर को नहीं खेल पाता है, ठीक है।
जैसे अब हम बात कर लेते हैं आ, कि जो है राइट आर्म फास्ट बॉलर, एक पर्टिकुलर बॉलर की अगर हम बात कर लेते हैं तो आपने सबने स्मिथ का नाम सुना होगा, ठीक है। कौन स्मिथ? स्टीव स्मिथ की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ग्रेम स्मिथ की बात कर रहा हूँ जो साउथ अफ्रीका के कैप्टन हुआ करते थे, है ना। तो स्मिथ जब भी ज़हीर खान के सामने आते थे, है ना, ज़हीर खान के जब भी सामने आए हैं वो वो आउट हुए हैं। लगभग तेरह से चौदह बार आपने थ्रू आउट द कैरियर जो है उन्होंने आउट किया है उनको, ठीक। तो वो एक टाइप का आप देखिए, एक टाइप का क्या है, एक टाइप का बैटल है, है ना। और इस बैटल को जो नहीं समझा तो वो क्या करेगा, स्मिथ को भी ले लेगा, ठीक है, और ज़हीर खान को भी ले लेगा, हैं, और गलती कर देंगे आप यहीं पे कि आपने दो प्लेयर ऐसे लिए जो एक दूसरे के क्या हैं, अपोनेंट है। मतलब वो चलेगा तो ज़हीर खान गए, ज़हीर खान चले तो स्मिथ गया। तो ये सब चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी, प्लेयर ऑफ बैटल को भी देखना पड़ेगा, अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करना पड़ेगा। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर की बात किया जाए तो अब मान लीजिए कि रोहित शर्मा है। Rohit Sharma most of the time left arm जो फास्ट बॉलर हैं जिनका इन स्विंग होता है उस पर फंस जाते हैं। फंस जाते का मतलब ये है कि आपको मैं एग्जांपल के साथ एक बता देता हूँ कि मोहम्मद आमिर थे, चैंपियंस ट्रॉफी था, ठीक है, 2016 या 17 का चैंपियंस ट्रॉफी था, इंडिया और पाकिस्तान फाइनल में थी, वहाँ पे भी आमिर ने विकेट लिया, ठीक है। सेम आप आइए वर्ल्ड कप में, वर्ल्ड कप में भी आ, क्या नाम है, शाहीन शाह अफरीदी जो है रोहित शर्मा को आउट किए। तो इस तरीके की चीज़ें को आपको देखना पड़ेगा कि किसको कौन आउट कर रहा है। और लेफ्ट अगर इनिशियली आप बात करेंगे राइट हैंडर बैट्समैन की तो लेफ्टी फास्ट बॉलर है ना, वो बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी से विकेट लेते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखना पड़ेगा, है ना। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि स्टार्टिंग में जो बॉलर होते हैं वो आउट करते हैं आपके पेसर। दूसरी चीज़ कि पेसर ही क्यों आउट करते हैं, क्योंकि वहाँ पे गेंद जो होती है वो नई होती है, वो गेंद सीम एंड स्विंग होती है। वहाँ पे अगर कोई स्पिनर लगेगा ना तो वो स्पिनर जो है बॉल को स्पिन नहीं करा पाएगा। क्यों नहीं करा पाएगा? क्योंकि उस बॉल का जो कंडीशन है वो बिल्कुल चिकनी बॉल है, ठीक है, वहाँ पे फ्रिक्शन है ही नहीं। तो वो जब फ्रिक्शन नहीं होगी तो वहाँ पे जो है वो टर्न नहीं होगी ज़्यादा, उतना टर्न मिलेगा नहीं, इसलिए जो है वहाँ पे स्पिनर को विकेट बहुत कम मिलता है स्टार्टिंग के ओवर में। और स्टार्टिंग के ओवर में फेंकने वाले स्पिनर भी बहुत कम है, ठीक है, इसलिए आप कह सकते हैं कि विकेट काफ़ी कम मिलता है, ठीक। तीसरी अगर हम बात करें कि तीसरे जो है, तीसरे लोग कौन आउट करते हैं, तो left arm, left arm chinaman, chinaman, ठीक है। तो chinaman, left arm chinaman जो भी बॉलर होगा वो जो है आपका राइट हैंडर बैट्समैन को लगभग 80 टाइम्स या 70 टाइम्स आउट किया रहता है। तो जब आप ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जब आप देखें कि किसी भी टीम में बहुत ज़्यादा राइट हैंडर है, है ना, तो आपको इन बॉलर्स को ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, ज़्यादा फोकस करके इन बॉलर्स को लेना पड़ेगा। मान लीजिए कोई टीम ऐसी है जिसमें लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है ही नहीं, है ना, लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है ही नहीं, ठीक, इंडिया टीम ही थी इसके पहले कुछ, आप आपको मैं बता दे रहा हूँ 2019 का जो है, 2019 में इंडिया टीम सेमीफाइनल हार गई। क्यों? क्योंकि वहाँ पे लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज नहीं थे। रविंद्र जडेजा इकलौते लेफ्ट लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज थे और उन्होंने अच्छा खेला, ठीक है। तो आप इस तरीके की चीज़ों को एनालाइज करके चलेंगे तो ज़्यादा ज़्यादा चीज़ों में मदद मिलेगी आपको, ठीक है। तो ये ये कुछ डेटा है जो मैंने ऑब्जर्व किया है मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। थोड़ा बहुत मैंने रिसर्च भी किया है, मैं ये नहीं बोलता कि हंड्रेड टाइम्स ये सही होगा, but most of the time it's correct, ठीक है। तो राइट हैंडर बल्लेबाज को जो है ये तीन लोग जो है आउट करते हैं, इतना समझ में आ गया होगा I hope. अब हम बात कर लेते हैं लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज की। तो लेफ्ट हैंडर अगर कोई बल्लेबाज है तो उसको कौन आउट करता है? लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है, ठीक, लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है तो लेफ्ट हैंडर जो है बॉलर, स्पिन बॉलर, ठीक है, आपको लगाना ही नहीं होता है, है ना। एक एग्जाम्पल ले के मैं बता बताता हूँ कि सौरभ गांगुली थे, डेनियन विटोरी आए, उनको मारे वो तीन से चार छक्के एक ही ओवर में, और उसके बाद जब तक सौरभ गांगुली थे वो बॉलिंग करने नहीं आए, ठीक है। तो आपको जो है left hander bowler, left hander batsman के सामने लेफ्ट हैंडर बॉलर लगाना ही नहीं है कभी, ठीक है, लेना ही नहीं है। जिस जिस टीम में चार से पांच लेफ्ट हैंडर बैट्समैन हों, ठीक है, वहाँ पे आप लेफ्ट हैंडर बॉलर बहुत रेयर है कि कंसीडर करिएगा, ठीक है, नहीं तो आप ही का नुकसान होगा, ठीक है। तो आइए हम देखते हैं कि कौन लेफ्ट हैंडर को आउट करता है। तो लेफ्ट हैंडर बॉलर को हमेशा मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है, eighty percent time right hand off break जो है गेंदबाज आउट कर देता है। राइट हैंडर ऑफ ब्रेक जो गेंदबाज होता है वो आउट कर देता है, इतना याद रखिएगा, ठीक, मोस्ट ऑफ द टाइम. और इस स्टार्टिंग में तो स्टार्टिंग में तो देखो पेसर अगर है, है ना, स्टार्टिंग ओवर की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, स्टार्टिंग ओवर की नहीं, हम मिडिल ओवर की ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। स्टार्टिंग ओवर में तो पेसर विकेट लेगा ही लेगा, और उस पेसर मतलब उस पेसर में भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं कि प्लेयर ऑफ बैटल किस टाइप का है, वो किसके अगेंस्ट फंसते हैं, किसके अगेंस्ट कौन सी बॉल वो नहीं खेल पाते हैं, और वो जो पेसर वही बॉल फेंकता है। जैसे अब मान लीजिए कि राइट हैंडर बैट्समैन की एक एग्जांपल ले लेता हूँ मैं कि श्रेयस अय्यर शॉर्ट पिच गेंद पे आउट हो जाते हैं। अब जो भी आता है वो क्या करता है, शॉर्ट पिच फेंकना शुरू कर देता है, ठीक है, शॉर्ट पिच फेंकना शुरू कर देता है तो वो आउट हो जाते हैं। तो इस तरीके की चीज़ों का नॉलेज आपके पास भी थोड़ा बहुत होना चाहिए। तो ये दो चीज़ थी लेफ्ट हैंडर बैट्समैन और left hander right hander batsman के बारे में, ठीक है, कि किसको कौन आउट करता है। पूरे यूट्यूब पे आपको शायद नहीं मिले, ठीक है, और मिल भी गया तो इस तरीके से एक्सप्लेनेशन नहीं मिलेगी।
बट मैं ये बता दे रहा हूँ कि ये चीज़ आपको भले छोटी लगती हो, मेरे लिए ये बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि मैंने इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा गलतियाँ की हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप वो गलती ना करो जब भी आप अपनी टीम को बनाओ, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो अच्छी लगी हो। तीसरी चीज़ मैं आपको कंसिडर करता हूँ कि जब अगर मैं ये नहीं कह रहा कि आप राइट हैंडर बैट्समैन नहीं लीजिए, राइट हैंडर और right hand off break bowler नहीं लीजिए, लेकिन अगर right hand off break bowler ले रहे हैं तो लेफ्ट हैंडर बैट्समैन को ना लें मिडिल ओवर में तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, ना लें तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। अब ना लें तो ज़्यादा अच्छा है, मैं ये श्योरिटी के साथ क्यों नहीं कह पा रहा हूँ, क्योंकि इसमें भी बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं, जैसे उस प्लेयर का बैटल कैसा है, उस प्लेयर का रिसेंट फॉर्म कैसा है, वो प्लेयर उस वेन्यू पे कैसा खेलता है, उसका रिसेंट फॉर्म कैसा है, ओवरऑल कैरियर टी ट्वेंटी या ओडीआई ये सारी चीज़ का कैसा है, ठीक है, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। लेकिन ये भी डिपेंड करता है, इसलिए मैं इन सब चीज़ों पे फोकस करना शुरू किया हूँ और आपको आपसे ही मैं ये वीडियो बनाना शुरू किया हूँ कि अगर आप देखोगे तो एटलीस्ट आपको इतना तो बलंडर मिस्टेक तो नहीं करोगे, भयंकर तरीके से जो मिस्टेक होता है वो तो नहीं करोगे, है ना। तो एटलीस्ट आपका पैसा डूबने से तो बच जाएगा, आ तो जाएगा फोर्टी नाइन रुपीज़, ठीक है, और अच्छा जिस दिन जिस दिन दिन बैठा उस दिन आप लाखों में खेल लोगे, ठीक है। तो ये चीज़ है मेरी तरफ से। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। बहुत सारी रिसर्च करके लाता हूँ मैं ये वीडियोस। मेरे इस चैनल पे जीएल का ज्ञान करके PLAYLIST है, जिन्होंने नहीं देखा है जाइए, 16 वीडियो हो चुकी है वहाँ पे, आप उन 16 वीडियो को वन बाई वन देखिए। मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि, कि कोई भी एक ऐसी वीडियो नहीं होगी जिसमें आप ये चीज़ नहीं सोचे होंगे कि हाँ ये गलती मैं करता नहीं हूँ, ठीक है। हर कोई एक गल, एक ना एक उसमें से 16 वीडियोस में से कोई ना एक गलती करता ही करता है। तो जाइए उस वीडियोस को देखिए और अगले जब भी आप जीएल की टीम बनाएं अगली बार वो जो है गलतियां बिल्कुल ना करें, तो आपके लिए, आपके परिवार के लिए, आपके भविष्य के लिए, आपके आने वाले कल के लिए अच्छा है। क्योंकि भाई पैसा किसी का, मेरे बाप के पास भी ये चांस नहीं था कि उनचास रुपये लगा के करोड़ रुपए जीत लें। मेरे पास चांस है, आपके पास चांस है, तो आप उस चीज़ का फ़ायदा उठाइए, ठीक है। और अगर लक अच्छा हुआ, ठीक है, तो आप जो है करोड़पति बन जाएंगे, है ना। तो इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। और तीसरी चीज़ कि मनी मैनेजमेंट हमेशा जब भी आप जीएल खेल रहे हैं, मनी मैनेजमेंट आप जो है देख के चलिए, क्योंकि किसी से कर्ज लेके मैं मैं कभी नहीं आपको रिकमेंड करूंगा कि किसी से कर्ज लेके आप जो है Dream11 या जीएल की किसी भी फैंटेसी ऐप में अपना पैसा इन्वेस्ट करें। हाँ, आपके पास पैसा है, आपने कुछ सेविंग किया है, सेविंग भी रहने दीजिए, सेविंग के बाद जो है एक्सक्लूड कर सकते हैं। जैसे अब आपकी सात हज़ार सैलरी है, पाँच हज़ार सैलरी है, तीन हज़ार खर्च है, दो हज़ार सेविंग कर रहे हैं आप, तो उस सेविंग में से सौ रुपये निकाल लीजिए और आइए और यहाँ पे खेलिए, ठीक है। मैं ये कहता हूँ किसी से कर्ज लेके जीएल की टीम खेलने का कोई मतलब नहीं है दोस्तों। कर्ज में हो जाओगे, तमाम लोग तुम्हारे घर आएंगे और उसके बाद जो है तुम्हारे परिवार को ट्रबल करेंगे, तुमको तुम तुमसे जो है पैसा वसूली करेंगे, तुम्हारे घर पे ताला लगाएंगे, जो कि मैं कभी नहीं चाहूँगा, ठीक है। और इनफैक्ट मैं ये कभी बोल नहीं सकता, मुझे बोलते हुए भी ये चीज़ें बुरी लग रही हैं, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये चीज़ आप कभी मत करिएगा कि कर्ज लेके और फैंटेसी की दुनिया में खेल रहे हैं, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़, और टेली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्री की टीम देता हूँ भाई वहाँ पे, ठीक है। और भर भर के कमेंट्स आ रहे हैं कि भैया आपकी टीम से खेले तो इतना आया, आपकी टीम से खेले तो इतना आया, आपकी टीम से खेले तो इतना आया। मैं सब यूट्यूबर की तरह नहीं बोल सकता और नहीं बोलने की मेरी वो है कि clean sweep, ultra clean sweep, ये मैं अल्ट्रा क्लीन स्वीप और क्लीन स्वीप मैं अपने लिए तो मैं करना नहीं चाहता, भगवान का दिया हुआ बहुत कुछ है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, जिनको वाकई में इन चीज़ों की ज़रूरत है, ठीक है, वो इन सब चीज़ों से अपना जो है अपना आने वाला कल ठीक कर सकते हैं, ठीक है। ये एक प्रयास है उन चीज़ों के लिए, तो आप उसमें अगर भागीदार बनना चाहते हैं तो बनिए। मैं कभी लेकिन कभी ये सजेस्ट नहीं करूँगा आपको कि आप जो है कर्ज लेके और आप फैंटेसी की दुनिया में आए। ये मेरी रियलिटी है, मैं अंदर से बोल रहा हूँ, ठीक है। मैं किसी को, not a single person की मैंने आपको ये गलत सज़ा दी होगी, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और एक प्यारा सा कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में जाके। मुझे पता है कि <laughs> बहुत सारे कमेंट ये आने वाले हैं कि ज्ञान देना बंद करो, ठीक है, बट मेरा फ़र्ज़ है आपको आगाह करना, मैं आगाह कर रहा हूँ। जय हिंद।